हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपकी अपने Rahul Education point पर। मैं हूं राहुल सर। आज फिर आप सभी को नए वीडियो में स्वागत करता हूं। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और घर में पढ़ाई करते होंगे अभी के समय में। आज जैसा कि आप लोग को थंबनेल से पता चल गया होगा, आज हम आप सभी के बीच टॉप 80 क्वेश्चन साइंस का ले लेकर आया हूँ। टॉप 80 क्वेश्चन जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही यूजफुल आप लोगों के लिए रहेगा। ऐसे विद्यार्थी जो कि पढ़ाई तो किए हैं परंतु पढ़ाई से संतुष्ट नहीं हो पा रहे हैं और ऑब्जेक्टिव तैयारी या फिर सब्जेक्टिव तैयारी करना चाहते हैं बचे हुए दिनों में, तो आइए उसका स्वागत है इस चैनल पर। और हाँ, इस चैनल पर पढ़ने के बाद आप अगर आपको अच्छा लगे ये यहाँ से आप कुछ गेट कर पाते हैं तो ज़रूर आप हमें कमेंट करके लिखेंगे। चलिए आज चलते हैं, हम आज 80 क्वेश्चन ऐसे देखने वाले हैं, टॉप 80 क्वेश्चन जो कि यहाँ से पूछे जाने की संभावना हमेशा रहती है। मैं आप लोगों को सेलेक्ट करके क्वेश्चन, मैं नोट्स बना करके, पीडीएफ बना करके मैं आप लोगों के बीच आज 80 क्वेश्चन लाया हूँ। यहाँ से हर साल प्रश्न पूछा जाता है, जो आज मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। यहाँ से हर साल ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो रिपीटेड किया जाता है, रिपीट किया जाता है। इसीलिए आज का इस वीडियो जरूर, इस वीडियो में जरूर बने रहें। आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से। हाँ, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं कि वो ये सोच रहे हैं कि अब जो तैयारी हो गया हो गया, अब तैयारी नहीं करना है, तो ऐसा नहीं करना है का। आपका यही एक मंथ, आपकी ये परीक्षा की तैयारी यही एक मंथ करवाएगा। आपका जो आत्मविश्वास है, आपका जो बिलीफ सिस्टम है, ये आपको अपनी परीक्षा में अच्छे अंक तक ले जाने का काम करेगा। इसीलिए आपके बचे हुए जो दिन हैं, जो बचे हुए वन मंथ है, ये आपकी पढ़ाई को सबसे बेहतर बनाएगी। इसीलिए इस पढ़ाई को बेहतर बनाने के लिए आज से जुड़ जाए इसी चैनल से और पढ़े, बेहतरीन पढ़ाई करें। और हाँ, मैं आने वाले वीडियो में टॉप ऐसे हॉट क्वेश्चन देने वाला हूँ जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। टॉप को ऐसे क्वेश्चन दूंगा जो आप लोगों को, अगर मैं टेन क्वेश्चन दूंगा तो उसमें से फाइव सिक्स ऐसे क्वेश्चन रहेगा जो आपसे पूछा जाएगा। इसीलिए आप लोग इस चैनल से जरूर जरूर जुड़े रहें। और हाँ, अभी तक हमारे चैनल को जो आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और अच्छा लगे दूसरों को, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इसका पीडीएफ हमें मिले, तो आप हमें पीडीएफ के लिए Rahul Education point टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर वहाँ पर जा कर के आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट हैं वहाँ पर। और बाकी का अगर आप चाहना चाहते हैं पीडीएफ ले तो जुड़ सकते हैं। एक और बात, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं कि वो का ये कह रहे हैं कि परीक्षा कैसे लिखना है, परीक्षा में कैसे प्रश्न का आंसर देना है। तो उन लोगों को, विद्यार्थी को मैं कहना चाहूँगा, आप घबराए नहीं। परीक्षा से 10 डे पहले मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि कैसे परीक्षा में लिखना है, कैसे अच्छे अंक आएंगे, लिखने का स्टाइल कैसा होना चाहिए, तरीका कैसे होना चाहिए, मैं सारा आप लोगों को अच्छे से एक वीडियो में बताऊंगा बताऊंगा परीक्षा से 10-12 दिन पहले। इसीलिए कोई घबराइए नहीं, अभी सिर्फ फोकस कीजिए अपनी पढ़ाई पर, अपनी सेल्फ स्टडी पर। आपकी स्टडी, आपकी सेल्फ स्टडी ही आपको परीक्षा में अच्छे अंक दिला सकता है। इसीलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोगों के साथ हूँ और आप लोग हमें सपोर्ट करें। मैं आप लोग को 100% सपोर्ट करूँगा, कदम से कदम मिलाकर आप लोग को मैं अच्छे से पढ़ाने का प्रयास करूँगा ताकि विद्यार्थियों को कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं आप सभी को विश्वास दिलाना चाहता हूँ, ये सब मिल करके आगे बढ़ने का प्रयास करें। और मैं राहुल सर आप सभी को तहे दिल से इस चैनल पर स्वागत करता हूँ। ठीक है, तो चलिए आज का जो IT objective question है, IT objective question है, आज हम उसे कवर करेंगे इस वीडियो में। और हाँ, इस वीडियो को स्किप ना करें, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगा। आज के वीडियो देखने के बाद फिर आप इससे ये कहेंगे कि मुझे इस वीडियो ने बहुत लाभ पहुंचाया। इसीलिए इस वीडियो को स्किप ना करें, शुरू से अंत तक बने रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आज का पहला प्रश्न जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ये प्रश्न बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन को हमेशा याद रखें। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। तो किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या इनमें से कोई नहीं। जल्दी आप लोग आंसर देंगे इसका। तो किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, तो इसका आंसर देंगे आप लोग। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, एग्जाम के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन बार बार पूछा भी जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या? अवतल दर्पण। अवतल दर्पण में क्या होता है? माइनस होता है, ये इतना याद रखिएगा। अगर पूछेगा प्लस की बात बोलेगा, धनात्मक बोलेगा तो वहाँ पर उत्तल हो जाएगा। यहाँ पे क्या कह रहा है? माइनस की कह रहा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवतल दर्पण। तो ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। ऐसा क्वेश्चन जो है आप लोग अगर ध्यान रखते हैं तो ज़रूर है कि आप लोग अच्छा करके आएंगे एग्जाम में। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है। तो दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है, यानी कि आपको पूछ रहा है कि एफ बराबर सूत्र क्या होता है। मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ था कि एफ बराबर क्या होता है। एफ बराबर क्या होता है? आर बाई टू हिस्सा होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा? एफ बराबर आर बाई टू इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। आज बने रहे इस वीडियो में। ये वायरल क्वेश्चन जो आप लोगों के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस क्वेश्चन को अगर देख लेते हैं, इतना सारा ऑब्जेक्टिव आज कवर कर लेते हैं आप, तो मैं आप लोगों को गारंटी देता हूँ यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों को एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा एग्जाम में।
तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि समान दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा पचास सॉरी पच्चीस सेंटीमीटर। देखिए दोस्तों, बार बार कभी विद्यार्थी यहाँ पे कंफ्यूज कर जाते हैं। यहाँ पे क्या दिए हुए, देखिए ऑप्शन दिया है एक में क्या है पच्चीस मीटर, पच्चीस मीटर। बहुत विद्यार्थी क्या करते हैं, पच्चीस एम लिखा रहता है तो यहाँ पे मार के चले आते हैं, ये जो कि आपका ये गलत है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेमी, सेमी हो जाएगा, यानी कि पच्चीस सेंटीमीटर राइट आंसर हो जाता है कि समान दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, पच्चीस सेंटीमीटर। इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं क्या कहता है। तो आज का क्वेश्चन बहुत ही मस्त क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन अगर आप लोग देख लेते हैं तो आज आपका सारा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा। श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है? तो श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग है ऐसा जो किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात अगर कोई प्रकाश आती है तो वो क्या होती है, यानी कि कौन सा प्रकाश, श्वेत रंग यानी कि उजला, अगर प्रिज्म से गुजरती है तो सबसे कम झुकता है, बैगनी झुकता है या फिर नीला या फिर लाल या फिर पीला। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होता है। अगर हम प्रिज्म से गुजारते हैं तो क्या होता है, लाल जो होता है सबसे कम झुकता है। क्या होता है, लाल सबसे कम झुकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है ये एग्जाम के दृष्टिकोण से। अगर आप आज वीडियो देख लेते हैं तो आपका ऑब्जेक्टिव यहाँ से पूरा आ जाएगा एग्जाम में। तो मानव आँख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि होती है। जो मानव आँख में जो रेटिना होती है ना, जो बन, बनाई गई छवि क्या होती है, आभासी होती है सीधा, वास्तविक उल्टा, आभासी उल्टा या फिर वास्तविक और सीधा। जिस प्रकार हम किसी वस्तु को देखते हैं, मान चलिए मेरे सामने कोई व्यक्ति खड़ा है, हम उसको अगर देखते हैं तो उसमें हमारे रेटिना में कौन सा कैसा बनेगा, आभासी बनेगा या फिर सीधा बनेगा या वास्तविक उल्टा बनेगा, आभासी उल्टा बनेगा या फिर वास्तविक और सीधा बनेगा। ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा, क्या का वास्तविक उल्टा बनेगा, वास्तविक बनेगा, जो रियल इमेज बनेगा, क्या बनेगा, रियल में वो तो आदमी है ही, परंतु क्या आएगा उसका उल्टा बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है ये सिक्स नंबर का। कह रहा है कि आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। मैंने आप लोगों को अच्छा से इसके बारे में वीडियो में बताया भी था कि प्रकाश का रंग नीला क्यों होता है। तो प्रकाश का रंग नीला क्यों होता है दोस्तों, तो प्रकाश क्या होता है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्रकाश के परिकिरणन के कारण क्या होता है, प्रकाश का रंग नीला होता है। प्रकाश के परिकिरणन के कारण क्या होता है, प्रकाश का रंग नीला होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। क्या कह रहा है, किसी दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। कोई दर्पण है तो अगर कौन सा ऐसा दर्पण है जिससे क्या होता है, वस्तु, वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनेगा, तो समतल दर्पण होगा या अवतल होगा दर्पण या उत्तल होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अवतल दर्पण क्या होता है ना कि दर्पण वस्तु के जो प्रतिबिंब होता है बड़ा बनता है।
तो अवतल दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। तो right answer option number B हो जाएगा। चलिए इसको ध्यान दीजिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आज का वीडियो बहुत ही लाजवाब है, आज का वीडियो बहुत ही लाजवाब है। यह वायरल वीडियो, यह वायरल क्वेश्चन जो आपकी एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। तो निम्नलिखित में कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो निम्नलिखित में कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोग में लिया जाता है? यानी निकट उसमें उसकी आंख में क्या होती है ना, वो जो दूर की वस्तु उसको दिखाई नहीं देता है। तो ऑप्शन क्या कह रहा है, एक में उत्तल लेंस लगाना चाहिए, समतोत्तल, अवतल लेंस या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि अवतल लेंस। अगर किसी व्यक्ति में निकट दृष्टि दोष हो जाता है उसको ठीक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अवतल, अवतल लेंस का उपयोग करेंगे। दोस्तों यहाँ पे एक बार क्या होता है, अवतल लेंस, यहाँ पे बहुत विद्यार्थी क्या होता है कभी-कभी क्या करते हैं, अवतल दर्पण मार देते हैं। तो यहाँ पे अवतल दर्पण की बात नहीं हो रही है, आँख में जो भी चश्मा हम लोग यूज करेंगे वो लेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लेंस होगा, इतना याद रखिएगा, लेंस होगा, दर्पण नहीं होगा। इसलिए बहुत सारे विद्यार्थी कभी-कभी कंफ्यूज कर जाते हैं, हड़बड़ी के चक्कर में वो दर्पण मार के चले आते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अवतल लेंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम के दृष्टिकोण से। निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? जो विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है, यानी कि किसके द्वारा विद्युत धारा मापा जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि गैल्वेनोमीटर जो होता है ना, उसके द्वारा क्या होता है, विद्युत धारा को मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा दाएं हाथ के अंगूठा के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? बहुत ही आसान सवाल, बहुत ही आसान प्रश्न है। अगर इसका जवाब आप लोग नहीं जानते हैं तो समझिए आप लोग कुछ नहीं पढ़े हैं, जीरो पढ़े हैं। दाएं हाथ के अंगूठे का नियम को किसने प्रतिपादित किया है? तो आर्टर्ड, फ्लेमिंग, आइंस्टीन, मैक्सवेल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मैक्सवेल ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। मैक्सवेल ने क्या किया था, दाएं हाथ की जो अंगूठा होती है ना, तो जो नियम होता है वो किसने प्रतिपादित किया था, तो क्या होती है, मैक्सवेल ने। ठीक है, ऐसा सवाल पूछ देगा कि दाएं हाथ की जो अंगूठा होती है वो कैसे इंगित करते हैं, तो धारा की, धारा की दिशा को इंगित करता है। ये भी हो सकता है क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है। तो विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है, जो आप लोग को जानते होंगे वो वोल्ट होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? निम्नलिखित में से किस, किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो ऑप्शन क्या है, श्रेणी क्रम, बी करा समांतर क्रम, सी करा श्रेणी एवं समांतर दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि श्रेणी क्रम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा कि श्रेणीक्रम जो होता है ना संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ते रहता है, ये क्या होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है एग्जाम के दृष्टिकोण से। कह रहा कि चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है, तो चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति कैसी होती है? काल्पनिक, वास्तविक, वास्तविक एवं काल्पनिक, दोनों, इनमें से कोई नहीं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या काल्पनिक होती है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को आज 80 क्वेश्चन कवर करूंगा। जो 80 क्वेश्चन अगर आप देख लेते हैं तो आपका ये यहाँ से बहुत सारा ऑब्जेक्टिव, मैक्सिमम ऑब्जेक्टिव यहाँ से आएगा। इसीलिए इस वीडियो को स्किप ना करें, शुरू से अंत तक देख ले। समय थोड़ा ज़्यादा लग जाए, परंतु आज का ये वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए जो कि एग्जाम देने जा रहे हैं, ये वायरल क्वेश्चन उन विद्यार्थियों के लिए जो परीक्षा देने जा रहे हैं और ये चाहते हैं कि हम ऑब्जेक्टिव में, ऑब्जेक्टिव में 80 में 80 लाएँ। तो चलिए आज हम देखते हैं, ठीक है। तो 14 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, 14 नंबर कह रहा है एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो ऑप्शन क्या कह रहा है, जीरो पॉइंट थ्री सिक्स गुना दस पे पावर दस जूल, वन पॉइंट सिक्स गुने दस पावर माइनस उन्नीस जूल, थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस पावर सिक्स जूल, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट सिक्स गुने दस पे पावर सिक्स जो होता है सिक्स जूल होता है, सिक्स जूल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। 15 नंबर क्वेश्चन करा है, नव नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? नाभिकीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, कोयले से प्राप्त ऊर्जा, प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। सिंपल क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि सौर ऊर्जा। नाभिकीय क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है। कौन सा लेंस लेंस अपसारी लेंस भी कहा जाता है? मैंने पढ़ा हुआ था कौन सा लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? Option number option number A इसका राइट हो जाएगा। क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या कह रहा है? अवतल लेंस, ठीक है, अवतल लेंस हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या कह रहा है? प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन है? लाल, नीला, हरा, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा। ये तीनों है, लाल भी एल, नीला भी है और इसके बाद ग्रीन जी भी है। तो ये क्या होता है? उपयुक्त सभी इसका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? जो नेत्र का रंगीन भाग कौन सा होता है? आप लोग को आप लोग जानते भी होंगे, कॉर्निया होता है, पुपिल होता है, रेटिना होता है, आयरिस होता है। ऑप्शन नंबर डी क्या होता है? आयरिस हो जाएगा। ये आयरिस जो होते हैं ना, ये क्या होता है? रंगीन होता है। क्या होता है? रंगीन होता है। ये पूछा जाता है क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है।
तो class ten science model set. तो चलिए अब देखिए उन्नीस नंबर का रहा है वन एच पी बराबर है, वन एच पी बराबर है क्या, सात सौ छियालीस वाट, बी कह रहा है सात सौ साठ वाट, सी कह रहा है सात सौ अस्सी वाट, डी कह रहा है पाँच सौ पचास वाट। तो आप जानते हैं और राइट आंसर क्या हो जाएगा, सात सौ छियालीस वाट। सात सौ छियालीस वाट क्या है, क्या है one H P. One H P बराबर क्या होता है, सात सौ छियालीस वाट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विशालक शीशा, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास बोलते हैं, वो क्या होता, होता है, क्या होता है, अवतल लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है, अवतल दर्पण होता है या उत्तल दर्पण होता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उत्तल, सॉरी अवतल लेंस, क्या हो जाएगा, अवतल, अवतल लेंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग कि क्या कह रहा है। जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण है, तो गतिशील कण क्या हो जाए, परमाणु, आयन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो, इलेक्ट्रॉन होता है। जब क्या होता है, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या, क्या होगा, आप लोग जानते हैं भी इलेक्ट्रॉन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एम्पियर घंटा मात्रक है, एम्पियर घंटा मात्रक किसका, शक्ति का, आवेश का, ऊर्जा का, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर बीस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। क्या कर रहा है, आवेश का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग क्या कर रहे हैं। निम्नलिखित में कौन सा मात्रक की मात्रक वाट के बराबर होता है, जूल प्रति सेकेंड, जूल इंटू, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जूल प्रति सेकेंड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ग्लो-, ग्लोबल वार्म-, वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है, तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा, आप लोग जानते हुए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा right answer, option number C हो जाएगा, सी ओ टू होता है। क्या होता है, सी ओ टू जो होता है क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे अच्छा उत्तरदायित्व गैस होता है। क्या होता है, ऐसा पूछ दिया जाएगा कि कौन सा गैस जो है तो सबसे अच्छा उत्तरदायित्व होता है और किस लिए, ग्लोबल वार्मिंग के लिए, तो सी ओ टू होता है। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार का अभिक्रिया है, आप लोग जानते हैं, उपचयन, संयोजन, विस्थापन, अपचयन। Right answer option number A, A हो जाएगा, क्या जाएगा, उपचयन हो जाएगा, ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, कली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है। जब हम कली चूना पर जल डालते हैं यानी कि पानी डालते हैं तो वो अभिक्रिया कैसे होती है, उष्माक्षेपी, उष्माशोषी, विस्फोटक, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, उष्माक्षेपी होता है। जब हम कली चूना पर पानी डालेंगे तो क्या हो जाएगा, उष्माक्षेपी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं।
ट्वेंटी एट के क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो कौन सा है सबसे अधिक, क्या हुआ? सी, सी यू, क्या? सी यू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग कि चूना का, चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। मैंने आप लोग को बताया भी था कि सूत्र जो है ना आप लोगों को चार से पाँच ऐसा है जो पूछा भी जाएगा, आप लोग याद भी रखिएगा। इसे दो नंबर में भी पूछा जा सकता है या फिर ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, इसलिए चूना जल का रासायनिक सूत्र आप लोग याद रखिएगा। तो क्या होता है, ऑप्शन नंबर डी होगा, C A into O H two हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चूना जल का रासायनिक सूत्र हो जाएगा, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है इसलिए इसको देख लीजिए। क्या कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है उसका पीएच मान होगा। कोई भी विलयन अगर लाल लिटमस को नीला कर देता है उसका पीएच मान कितना हो जाएगा, जानते होंगे आप लोग, डी हो जाएगा, ए और बी, यानी कि ग्यारह हो गया या फिर दस होगा। ये ग्यारह भी हो सकता है फिर दस भी हो सकता है, ठीक है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। करा एल्काइन में कौन, सॉरी एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने संयोजन बंधन होते हैं? जो संयोजन बंधन होते हैं ना कार्बन के, वो कितने कितने होते हैं एल्काइन में? तो एल्काइन के समान क्या होता है आप लोग को पता ही होगा, ऑप्शन नंबर सी होता है, राइट, तीन होता है, ठीक है, एल्काइन। ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? मैंने बार बार आप लोग को बता रहा हूँ कि सूत्र आप लोग याद रखिएगा, जरूर पूछा जाएगा। ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है, मैंने, मैंने पिछले वीडियो में मैं बताया भी था मॉडल सेट में। अगर आप लोग अभी तक विजिट नहीं किए मॉडल सेट को, जाकर विजिट कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक डाल दूंगा, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। अगर अभी तक हमारे चैनल को विजिट नहीं किया तो जाकर जरूर विजिट कीजिए, बहुत सारा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं यूट्यूब पर डाल चुका हूँ। ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि सी सिक्स हो जाएगा, एच बारह ओ सिक्स हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च वसीय वर्षीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन नंबर एक साबुन कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर ए, ए इसका राइट हो जाएगा। C H O, C H O अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं, क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो एल्डिहाइड कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या क्या होती है, घटती है या बढ़ती है? जल्दी बताइए आप लोग। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी कि घटती है। क्या होती है? घटती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाइए, L I O C B E F. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए अगर उसको सजाते हैं तो हम लोग राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग सजा लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सिलिकॉन क्या है? सिलिकॉन क्या धातु है, अधातु है, उपधातु है, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आंसर क्या हो जाएगा, उपधातु है। सिलिकॉन क्या है? सिलिकॉन क्या है? उपधातु है, इसको याद रखिएगा। सिलिकॉन क्या है? उपधातु है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन दे देगा कि सिलिकॉन क्या है, धातु, अधातु, दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो आप लोग क्या देंगे, इनमें से कोई नहीं देंगे, क्योंकि उपधातु है। सिलिकॉन क्या उपधातु, अगर ये नहीं दिया रहेंगे और इनमें से कोई मार दीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन विद्युत धनात्मक तत्व है? तो मैंने बताया भी था विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है, जल्दी जवाब दे दीजिए। ऑप्शन नंबर सी सोडियम, ठीक है, एन ए सोडियम, एन ए को क्या बोलते हैं हम लोग? सोडियम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया था? मैंने मॉडल सेट में भी बताया था और अभी भी एक क्वेश्चन आ गया है। तो टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में हुआ था? ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उत्तराखंड हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा दोस्तों। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को like share और ज़रूर subscribe कर दीजिए। निम्नलिखित में किस धातु के को केरोसिन में डुबा कर रखा जाता है? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हर एक साल रिपीट किया जाता है और ये नॉलेज की भी बात है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। निम्नलिखित में किस धातु, जो धातु होते हैं ना उसे केरोसिन में डुबो कर रखा जाता है, वो कौन सा है? आप लोग जानते हैं ऑप्शन नंबर बी सोडियम को, एन ए, ठीक है, एन ए को क्या करता है उसको केरोसिन तेल में डुबा कर रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उपमार्जक से बनाए जाते हैं Surf Excel, shampoo, easy Surf, उपयुक्त सभी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी बनाए, सर्फ भी बनाया जाता है, शैम्पू बनाया जाता है, इजी सर्फ भी बनाया जाता है, उपयुक्त सभी, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। सौर सेल में किसका उपयोग होता है? सौर सेल मतलब क्या है? सौर सेल जाने जानते हैं आप लोग, जो हम लोग क्या कहते हैं, आ, हम लोग जो, जो सूर्य से जो हम लोग बिजली उत्पादन करते हैं ना, तो उसे हम लोग सौर सेल बोलते हैं, सौर बैटरी बोलते हैं। सौर सेल में किसका उपयोग होता है? प्लास्टिक का, सिलिकॉन का, यूरेनियम का, प्लेटिनियम का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, सिलिकॉन का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है? तो किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता? सीएनजी, एलपीजी, बायोगैस, कोयला। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सीएनजी जो होता है ना, सीएनजी ये क्या होता है आप लोग जानते होंगे, आ, अगर बहुत सारे स्टेट में है सीएनजी, सीएनजी वाले जो है तो है ना ऑटो चलती है, क्या आते हैं, जैसे आप लोग जाइएगा पटना, दिल्ली, कहीं अगर अदर स्टेट में जाइएगा तो सीएनजी वाला देखिएगा गाड़ी होगा, ऑटो होगा, उसमें लिखा होगा सीएनजी, तो वो क्या होती है ये। तो इसमें एलपीजी, बायोगैस, कोयला, ये क्या होती है, क्या होती है? देखिए निम्नलिखित में किसका उपयोग खाना बनाने के लिए, ये ये सब का उपयोग होता है, एलपीजी का, बायोगैस का, कोयला का, ये सब क्या होता है खाना बनाने के लिए होता है। परंतु जब कह नहीं होता है तो सीएनजी गैस जो होता है ना, इसका उपयोग हम लोग नहीं करते हैं खाना बनाने में, इसको याद रखिएगा। ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि कौन सा गैस को हम लोग खाना बनाने में उपयोग करते हैं, न, उपयोग नहीं करते हैं, तो यहाँ पर नहीं करते हैं, आ, करते हैं अगर दे रहेगा तो यहाँ पर देखिए, तो इसका राइट आंसर आप लोग इसको ऑप्शन देख के देख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, क्या रहा है, two C U plus O two टू सी यू ओ क्या हो जाएगा? ये अभिक्रिया करके क्या हो जाएगा आप लोग बताइए, ऑक्सीकरण, अपघटन, उदासीनीकरण या विस्थापन। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 45 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है, यानी कि संतुलित नहीं है, संतुलित नहीं, तो ऑप्शन नंबर आप लोग देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये क्या है, संतुलित नहीं है, इसको आप लोग संतुलित कर लीजिएगा अपने अच्छा से। वीडियो बड़ा ना हो इसीलिए मैं आप लोग को जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, ज़्यादा व्याख्या नहीं कर रहा हूँ। उदासीन विलेय का पीएच मान होता है, जो उदासीन विलेय होता है उसका पीएच मान कितना होता है बताइए आप लोग। ऑप्शन नंबर ए सेवन होता है, क्या होता है, सेवन होता है। Right answer option number A हो जाएगा। उदासीन विलेय का पीएच मान कितना होता है, सेवन होता है। निम्नलिखित में कौन दुर्बल अम्ल है? सबसे दुर्बल मतलब क्या हो जाएगा, कमजोर, सबसे कम कमजोर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, C H three C double O H, ये क्या है, दुर्बल अम्ल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्रायोलाइट अयस्क है, तांबा का, लोहा का, मैग्नीशियम का या एल्युमिनियम का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम का होगा, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि क्रोलाइट अयस्क क्या, क्या होगा, एल्युमिनियम का, क्या होगा, एल्युमिनियम। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फिर क्या कह रहा है, पोटेशियम की परमाणु संख्या होती है, संख्या क्या होती है, तो पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या होती है आप लोग जानते होंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर सी लिखना चाहूँगा, देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, उन्नीस होती है, ठीक है, पोटेशियम की उन्नीस होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फॉर्मिक अम्ल का आई यू पी एस सी नाम क्या होते हैं, तो आप फॉर्मिक अम्ल का आई यू पी एस सी नाम इसको याद कर जरूर कर लीजिएगा। ऐसा प्रश्न जो है ना हर एक साल आता है, दो से तीन प्रश्न ऐसा आता है, इसलिए जितना भी आई यू पी एस सी नाम है आप लोग दोस्तों जरूर देख लेंगे, ताकि आप लोग को एक भी क्वेश्चन आप लोग को छूट ना पाए। इस बार चार सौ अस्सी पार, इस बार चार सौ अस्सी पार, इसलिए ऑप्शन क्या एक में कह रहा है मेथेनोइक अम्ल, बी कह रहा है प्रोपेनोइक अम्ल, सी कह रहा है एथेनोइक अम्ल, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्या कह रहा है मेथेनोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, मेथेनोइक अम्ल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग, क्या कह रहा है, इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र होता है। मैंने आप लोग को बार बार बता रहा हूँ, बता रहा हूँ कि आप लोग को सूत्र पूछेगा ही, तीन सौ चार नंबर सूत्र पूछेगा, इसीलिए सूत्र जो भी है उसको याद रख लीजिए। इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र क्या होता है, C H three O H, C two H two O H, C two H five O H, C two H six O H. तो राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि C, C two H five O H होता है इस राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। एल्काइन कौन है, एल्काइन कौन है, C two H two, C two H six, C H, C H four, C two H four. तो right answer option number A हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो क्या होगा, C two H two, C two H two, C two H two क्या हो गया इसका ऑप्शन नंबर इसका राइट हो जाएगा। सी एच फोर क्या हो गया, ये मीथेन हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चीनी के रासायनिक सूत्र क्या होता है? चीनी के रासायनिक सूत्र क्या होता है, या जल्दी बताइए आप लोग। चीनी का जो रासायनिक सूत्र होता है 53 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये चीनी का रासायनिक सूत्र हो गया। ये चीनी का रासायनिक सूत्र है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, आप अभी इसको याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एसिटिलीन में कौन, एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच संयोजन बंधन की संख्या होती है। जो एसिटिलीन में जो होती है ना, कार्बन कार्बन की संयोजन बंधन की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन नंबर ए डी हो जाएगा, थ्री होती है। क्या होगी? थ्री होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। कहता है शोषण के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज कौन सा है? सूखे बीज, अंकुरित बीज, उबला हुआ बीज, कुचले हुए बीज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, अंकुरित बीज, अंकुरित बीज होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। मानव वृक्क की किस प्रणाली का एक हिस्सा है? मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है? पोषण का, शोषण का, उत्सर्जन का, परिवहन का। Right answer option number C हो जाएगा, उत्सर्जन का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। पौधों में जाइलम निम्नलिखित में से किसके परिवहन के लिए जिम्मेदार है? तो पानी, भोजन, amino acid, oxygen. Option number क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, पानी, पानी, वाटर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 58 का शोषण के दौरान कौन सी गैस निकलती है? शोषण के दौरान कौन सी गैस निकलती, निकलने की बात करते हैं। अगर हम लोग लेते हैं तो क्या लेते हैं? ओ टू लेते हैं। अगर हम छोड़ते हैं तो क्या होता है? सी ओ टू, जिसे हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है, इसको याद रखिए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फलों के पकने को निम्न में से किससे नियंत्रित किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो राइट आंसर क्या है? Option number C, ethylene. Ethylene जो है ना फलों के पकाने में नियंत्रित करता है। अगर हम लोग कोई केला या आम वगैरह पकाते हैं तो देखते होंगे उस, उसी में क्या रहा है क्वेश्चन में कि कौन सा उपयोग होता है, तो इथिलीन किया जाता है। तो फलों को पकाने में किसका उपयोग किया जाता है? इथिलीन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं क्या कह रहा है। चलिए, न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, dendrite, dendrite option number A हो जाएगा। चलिए देर नहीं करते हम लोग आगे बढ़ते हैं फटाफट। निम्नलिखित में से कौन आपतका, आपातकाल का हार्मोन है? जो आपातकाल में जो हार्मोन काम आती है उसको क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए एंड्रीने, एड्रीनेलिन, ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? उल्टी, अत्यधिक लार निकलना, दिल का धड़कना, चबाना। तो ऑप्शन नंबर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चबाना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर डी 63 कह रहा है कि मानव में गर्भ की अवधि होती है, अवधि जो होती है ना कितना दिन होती है? ऑप्शन नंबर दो सौ सत्तर दिन, दो सौ सत्तर दिन, दो सौ सत्तर दिन, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी। तो उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। क्या हुआ? उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। क्या हुआ था? गंगा एक्शन प्लान हुआ था। गंगा एक्शन प्लान कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचासी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित किससे होता है? किसमें होता है? यीस्ट में, प्ला, प्लाज्मोडियम में, अमीबा में, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ए, ये हो जाएगा, ए हो जाएगा, ईस्ट में होता है। जो कहाँ होता है? मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन कहाँ होता है? ईस्ट में होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। निम्न निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? Diarrhoea, TB, pneumonia, B A C दोनों। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। टीबी जो होती है ना, टीबी, वो क्या हो? श्वसन से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में से किसका पाचन नहीं कर पाते हैं? प्रोटीन, सेल्यूलोज, वसा, इनमें से सभी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सेल्यूलोज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा सेल्यूलोज का। चलिए ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या होता है? कभी कभी देखते होंगे बहुत सारे बहुत सारे आदमी ऐसे होते हैं जिसका ब्रेन हेमरेज हो जाता है, काम ही नहीं करता है। तो हाइपोटेंशन, हृदयघात, हाइपरटेंशन, पक्षघात। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हाइपरटेंशन, यानी कि ज़्यादा सोचना। कभी कभी मतलब होता है ना, कहते हैं ना कि ज़्यादा सोचना भी मनुष्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। इसीलिए ब्रेन जो हेमरेज होता है ना, आदमी को ज़्यादा सोचने से होता है। हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन यानी कि बहुत सारे प्रॉब्लम के कारण भी होता, होता है ऐसा। निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण है, तो बैक्टीरिया, कस्कुटा, विषाणु, कवक। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कस्कुटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है, फेफड़ों द्वारा, नीलिया द्वारा, अलिंदों द्वारा, इनमें से सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आलिंद्रों द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए 71 के कह रहा है हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि होती है, मुकुलन, पुनर्जनन, विखंडन, बीजाणुजनन। तो हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि होती है ऑप्शन नंबर ए। क्या होती है? ऑप्शन नंबर ए मुकुलन, मुकुलन होती है। ऑप्शन नंबर ए मुकुलन होती है। जनन संचारित रोग है, रोग है सिफिलिस, एड्स, गोनोरिया, इनमें सभी। तो option number C, option number D इसका हो जाएगा, यानी कि ये तीनों हो जाएगा, सिफ, सिफिलिस हो जाएगा, एड्स भी हो, गोनोरिया भी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। 73 कह रहा है पुष्प का सबसे बाहरी भाग हो क्या होता है? पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए बाह्य दलपुंज होता है, बाह्य दलपुंज। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होती है? A B A B O, क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर बी होता है। क्या होता है? बी होता है। ब्लड समूह में ए, समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होती है? तो बी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में से कौन नहीं नियंत्रित करता है? इंसुलिन, ग्लूकानन, गैंगस्टीन, सोमे सोमेटोस्टिनिन। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इंसुलिन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पादप वृद्धि हार्मोन है जिबरेलिन का, adrenaline, insulin, thyroxine. Option number A हो जाएगा जिबरेलिन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। हार्मोन स्रावित होता है कहाँ से होता है? ऑप्शन जानते हैं वो लोग अंतःस्रावित ग्रंथियों से होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। सेवेंटी एट क्वेश्चन कह रहा है मनुष्य के मुख गुहा में कितने जोर जोड़े लार ग्रंथि पाई जाती है? ये जानते होंगे आप लोग, तीन जोड़ी। कितना? तीन जोड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एंड्रोजेम है मेल हार्मोन, फीमेल हार्मोन, पाचक रस, पैराथॉक्सिन, पैराथायराइड हार्मोन। तो 79 का राइट आंसर क्या जाएगा? Option number A male hormone. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो एंड्रोजेम होता है क्या होता है? मेल हार्मोन होता है, मेल हार्मोन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन है, जो आप लोगों को बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है, वो कह रहा है मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो आप लोग इसका जवाब जरूर देंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? मेंडल ने, ड्रॉबिन ने, लेमार्क ने, खुराना ने। ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा? मेंडल ने मटर को पौधे को सर्वप्रथम उपयोग किया था। किसका किया था? मटर पौधों को सर्वप्रथम उपयोग किया था। तो दोस्तों आज की वीडियो में एटी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया। ये क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल आप लोगों के एग्जाम के दृष्टिकोण से है, इसीलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, अभी तक जो हमारे चैनल को लाइक नहीं किए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो लाइक सब्सक्राइब कर दे। और आपको लगता है कि हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है तो अपने दोस्तों के बीच वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव लेकर के जो आपको एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो तब, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।